Hi guys, this is Manish Kumar, welcome to my channel short notes by mk। तो गाइस इस चैनल पर आपको इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट Short Notes मिल जाएंगे। ये हैंड रिटन नोट्स होने वाले हैं गाइस। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है UNGA। गाइस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा। गाइस अगर आपको ये जो नोट्स है वो पीडीएफ फॉर्म में चाहिए तो आप मेरे Telegram चैनल को जो है ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram चैनल का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको ये सारे नोट्स मिल जाएंगे। तो गाइज इसकी जो फुल फॉर्म है वो है United Nations General Assembly. ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है और जीएस पेपर टू में इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन साफ साफ मेंशनड है। तो टॉपिक आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से। तो ये जो UNGA है, ये एक प्रिंसिपल ऑर्गन है यूनाइटेड नेशन का। ऑर्गन कह लो या कंपोनेंट, बात एक ही है। तो गाइज यूनाइटेड नेशन में आपको जो है छः मेन ऑर्गन देखने को मिलेंगे। तो वो कौन कौन से हैं उसको हम एक इमेज के थ्रू देखेंगे। तो गाइस इस इमेज में आप देख सकते हैं छः मेन ऑर्गन्स को यूनाइटेड नेशन के। वो कौन कौन से हैं? वो हैं general assembly, security council, economic and social council, international court of justice, secretariat और यह है ट्रस्टीशिप काउंसिल। ये सारे आपको जो है मिलेंगे यूनाइटेड नेशन के ऑर्गन में। ये सारे जो है मेन ऑर्गन देखने को मिलते हैं इसके अंदर। ये जो इमेज है ये मैं आपको टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगा, वहाँ से जाके आप देख लीजिएगा। तो गाइस जैसा कि मैंने आपको बताया कि UNGA एक प्रिंसिपल ऑर्गन है यूनाइटेड नेशन का, साथ ही साथ एक गवर्निंग बॉडी है इस ऑर्गेनाइजेशन की, और साथ ही जितने मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशन में वो रिप्रेजेंट करते हैं United Nations General Assembly में, यानी UNGA में। लगभग यहाँ पर आपको 193 मेंबर कंट्रीज़ आपको देखने को मिलेंगी। ये सारी की सारी यूएन मेंबर कंट्रीज़ हैं। उसके बाद इन कंट्रीज़ की यहाँ हर साल मीटिंग होती है। न्यूयॉर्क सिटी के अंदर यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर है, वहाँ पर ये मीटिंग होती है। सितंबर और अक्टूबर में ये मीटिंग देखने को मिलती है, पर जनरली सितंबर के महीने में ये मीटिंग देखने को मिलती है। और यहाँ पर जो है बहुत सारी कंट्रीज जो है अपनी स्पीचेस भी देती हैं। और हाँ गाइस, करंटली हमारे पीएम मोदी जी हैं, वो यूएस की विजिट पर थे तो उन्होंने भी यहाँ पर स्पीच दी थी। अब गाइस UNGA डिसाइड करता है काफ़ी सारे मैटर्स के ऊपर, जो भी इंपॉर्टेंट मैटर्स हैं उन पर डिस्कशन किया जाता है। जैसे कि पीस को कैसे बनाया जा सके, सिक्योरिटी को कैसे मेंटेन किया जा सके, साथ ही और भी इंटरनेशनल इश्यूज होते हैं उनके ऊपर भी जो है यहाँ पर डिस्कशन होता है। साथ ही साथ UNGA डिसाइड करता है कोई नए मेंबर को ऐड करना है या नहीं करना है, तो उसके ऊपर भी जो है डिस्कशन होता है। अब गाइज आगे देखते हैं। अब गाइस ये जो UNGA है इसमें जो डिसीजन लिया जाता है वो लिया जाता है वोटिंग के थ्रू। एक सिंपल मेजॉरिटी वोटिंग होती है, पर इनके जब कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन होता है तो टू थर्ड मेजॉरिटी देखने को मिलती है। यहाँ हर एक मेंबर वोट वगैरह करता है, हर एक मेंबर के पास एक वोट होता है। पर गाइस जैसे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पांच परमानेंट मेंबर्स होते हैं, उनके पास जो है वीटो पावर होती है, तो उस प्रकार यहाँ कोई वीटो पावर नहीं देखने को मिलती है। अब गाइस क्वेश्चन ये आता है कि ये वीटो पावर क्या होती है। तो गाइस ये यूएनएससी में इसके बारे में बताया है, यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का ये टॉपिक है। तो गाइज़ इसको जो है हम डिटेल में जो है डिस्कस करेंगे जब मैं यूएनएससी के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि गाइज़ अगर मैंने अभी आपको ये बताया तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, तो टेंशन मत लेना, उसके ऊपर मैं जल्द ही एक वीडियो बना दूंगा।
तो गाइस यही था हमारा टॉपिक UNGA। होपफुली जो है आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को भी जो है ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना गाइस। और एक और चीज़ गाइस, अगर आपको ये जो नोट्स है वो पीडीएफ फॉर्म में चाहिए तो आप मेरे Telegram channel को जो है ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और एक और चीज़ गाइस, अगर आपको कोई क्वेरी आती है या कोई सजेशन देना हो तो आप मेरे को Instagram पे भी जो है फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो guys that's for all today, thanks for watching, जय हिंद जय भारत।